Hello friends, I am Sumitra and welcome to TET Manthan. आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ आप लोगों के साथ में, बहुत सारे स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन होगी language 1 और लैंग्वेज 2 को लेकर के, ठीक है। आपने बहुत जगह सुना भी होगा, आपको यहाँ से लेके यहाँ तक क्वेश्चंस करने हैं अगर आपने language 1 लिया है, यहाँ से लेके यहाँ तक क्वेश्चंस करने हैं अगर आपने लैंग्वेज 2 लिया है। फिर भी पेपर में जाके कई बार आपके 60 मार्क्स पूरे एकदम पानी में चली जाती है आपकी तैयारी की हुई, 60 मार्क्स आपके पूरे कट जाते हैं लैंग्वेज गलत फिल करने की वजह से, ठीक है। आप लोगों ने कौन सी लैंग्वेज चूज़ की है कुछ तो ये भी भूल गए होंगे, है ना, क्योंकि पेपर बहुत लेट हो रहा है। अपना एडमिट कार्ड उठाओ और चेक करो आपने कौन सी language 1 लिया है, कौन सी लैंग्वेज आपने 2 ली है। उसके बाद में इस वीडियो को देखो और आपको लैंग्वेज की कन्फ्यूजन आज के बाद में नहीं होने वाली है बिल्कुल भी। language 1 और लैंग्वेज 2 बहुत ही ध्यान से आपको पेपर में फिल करके आनी है। अगर आपने language 1 हिंदी को लिया है तो हिंदी फिल करनी है, लैंग्वेज 2 इंग्लिश को लिया है तो लैंग्वेज 2 में इंग्लिश को फिल करना है। आज ही आपकी कन्फ्यूजन टोटली आपकी दूर होने वाली है। फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी प्रीवियस ईयर पेपर और उसमें मैं आपको दिखाऊंगी कि आप लोगों को साफ-साफ लिखा होता है language 1 में क्या करना है, लैंग्वेज 2 में आपको कौन सी करनी है, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं, अगर आप फर्स्ट टाइम ctet का पेपर देने जा रहे हैं तो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है ये वीडियो, और अगर दूसरी बार देने जा रहे हैं तब भी बहुत हेल्पफुल होने वाली है, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अपने उन सभी फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें जिनको लैंग्वेज से रिलेटेड कन्फ्यूजन रहती है। फटाफट से देख लेते हैं, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती वैसे तो, बट हम लोग अभी प्रत्यक्ष देखेंगे कि पेपर में किस तरीके से लैंग्वेज आपकी पूछी जाती है, ठीक है। देख लेते हैं जल्दी से हम लैंग्वेज का। यहाँ हम देखते हैं प्रीवियस ईयर पेपर है आपका ये, ठीक है। इसमें हम देखेंगे लैंग्वेज को कि किस तरीके से आपको खुद पढ़ करके आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सी लैंग्वेज लेनी है, ठीक है। देखो लेनी क्या है, ले, ले तो आपने रखी है, कौन सी आपको फिल करनी है। अब देखो ये आपका प्रीवियस ईयर पेपर है, यहाँ पे साफ साफ बड़े बड़े अक्षरों में लिखा होता है बच्चे कि candidate should attempt question from part fourth question number 91 to 120 if they have opted for English as language 1। ये वाला पोर्शन आपको तभी करना है जब आपने इंग्लिश को language 1 के रूप में लिया है। अदरवाइज आप क्या करेंगे, इस पोर्शन को ऐसे पेपर में काटा मार के इसकी तरफ मुड़ के देखना भी नहीं है आपको, इससे आप फटाक से आगे निकल जाएंगे अगर आपने इंग्लिश को language 1 नहीं लिया है, ठीक है। अगर आपने हिंदी को language 1 लिया है तो आप इस वाले पोर्शन को इस तरीके से कट करके आगे निकल जाएंगे, आपको ये वाले क्वेश्चंस नहीं करने हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम। ये था आपका इंग्लिश को लेकर के, अगर आपका इंग्लिश 1 है तो आपको ये वाली फिल करनी है, ठीक है। ये वाले आपको 91 से लेके 120 तक करने हैं। अब देखो यहाँ पर भी साफ-साफ लिखा हुआ है परीक्षार्थी भाग 4 91 से लेके 120 के प्रश्नों के उत्तर केवल तभी दे यदि उन्होंने भाषा 1 का विकल्प हिंदी को चुना है। तो आपको कोई रटने की जरूरत नहीं है कि 91 से 120 करना है, ये करना है, फलाना ढिमकाना, सीधा सीधा पेपर में लिखा रहता है। अगर आपने हिंदी को अपना language 1 में लिया है आपकी language 1 हिंदी है अगर, तब आपको ये वाला पोर्शन अटेम्प्ट करना है। अगर आपकी language 1 इंग्लिश है तो आपको अभी मैंने जो कट किया था वो वाला पोर्शन अटेम्प्ट करना है, वरना आपको इसको काटा मार के आगे निकल जाना है। आपको लैंग्वेज, आपको जो हिंदी है उसके भी दो भाग मिलेंगे पेपर में और इंग्लिश के भी दो भाग मिलेंगे। बच्चे क्या करते हैं, इंग्लिश वाला 91 टू 120 अटेम्प्ट कर देते हैं, फिर इसके ऊपर आते हैं तब उनको समझ में आता है ओहो यहाँ भी 91 से 120 हो रहा है। फिर क्या होता है, आपका पूरा पेपर जो है बर्बाद हो चुका होता है तब तक। तो इसलिए ये वाली कन्फ्यूजन नहीं रखनी है, कोई आपको याद रखने की भी ज़रूरत नहीं है। याद रखना चाहो तो 91 से 120 तक आप वो करेंगे जो आपकी language 1 है, ठीक है। अदरवाइज कोई ज़रूरत नहीं रटने की, साफ साफ पेपर में लिखा है, एग्जामिनर ने लिखा है candidate should attempt question from part 121 से 150 if they have opted English as language second. अगर आपने इंग्लिश को लैंग्वेज सेकंड के रूप में लिया है तब आप इंग्लिश के ये 120 से लेके 150 क्वेश्चंस करेंगे, वरना आप नहीं करेंगे, ठीक है। समझ आ गया बात। यहाँ पे साफ साफ लिखा होता है कि आपने इंग्लिश को फर्स्ट लैंग्वेज लिया है तो आप 91 से 120 इंग्लिश के करेंगे, अगर आपने हिंदी को फर्स्ट लैंग्वेज लिया है तो 91 से 120 आप हिंदी के करेंगे। और यहाँ भी देख लीजिए, यहाँ पे लिखा है 120 से वन, 121 से 150 प्रश्नों के उत्तर केवल तभी दें यदि आपने भाषा 2 में विकल्प हिंदी को चुना है। साफ साफ लिख रहा है भैया, तभी इनके आंसर लगाना जब आपने language 2 आपने हिंदी ली है, अदरवाइज इस पार्ट को मत छूना। एग्जामिनर आपको साफ साफ बोल रहा है, कुछ भी रटने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए ये जो आपके 30 और 30 ये 60 गोले आपके जो भरने होते हैं, इनको बिल्कुल अपने आँख कान नाक खोल करके बहुत अच्छे से देख करके भरना, ताकि क्योंकि 60 नंबर एक बहुत बड़ी वेटेज रखते हैं आपके पेपर में, और आपकी लैंग्वेज गलत भरने की वजह से पूरे 60 नंबर कई बार बर्बाद हो जाते हैं बच्चों के। फर्स्ट टाइम जो ctet देने जा रहे हैं उनके लिए ये बहुत ज़रूरी है, तो इसको ध्यान से करके जाना प्लीज़। आज मुझे थोड़ा टाइम मिला तो मैं फटाफट से आप लोगों के लिए ये वाला वीडियो लेकर के आई हूँ ताकि आप लोगों को ये वाली गलती का सामना ना करना पड़े, ठीक है। सभी के लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगी और हेल्पफुल रही हो तो ज़रूर आप अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में इसको शेयर करें, ठीक है। मेरा काम है जो मैं अपने एंड पे कर रही हूँ, आपका काम है अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना, वीडियो को लाइक करना, अगर नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करना और ऑल नोटिफिकेशंस को प्रेस करना। आप अपना काम कीजिए अपने एंड पे, मैं अपना काम करती रहूँगी। Thank you, keep learning, keep supporting and keep sharing.